हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आपका दोस्त और आपका गाइड एक बार फिर से आपके सामने अपने एक नए वीडियो के साथ। मैं आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल Diamond Art Guide पे। दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि आपको मेरी लास्ट वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी कि जो डायमंड इंक्लूजन्स के बारे में थी। मेरी आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आ रही हो तो मेरी इन वीडियोस को ज़रूर आपके उन दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा जो पहले से ही डायमंड फील्ड के साथ रिलेटेड हैं। आपके लाइक्स, शेयर्स और सब्सक्रिप्शंस मुझे बहुत ही इंस्पिरेशन देते हैं, जिससे मैं आप लोगों के लिए अच्छी से अच्छी वीडियोस बनाता रहूं जो आप लोगों को बहुत ही काम में आए। तो दोस्तों, मेरी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और मेरी चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। तो दोस्तों, अब हम आगे बढ़ते हैं अपने टॉपिक की तरफ। मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में पॉलिश हीरे के कुछ हिस्सों के बारे में बताया था, जो मैं आज आपको तीन चरणों में समझाऊंगा, जिससे आपको उसे याद रखने में भी आसानी हो और आप उसे ठीक से समझ पाए। दोस्तों, आप लोगों ने इस तरह के आकार को तो जरूर देखा होगा। तो सबसे पहले देखिए दोस्तों, इस हिस्से को इस हिस्से को पेवेलियन कहते हैं और ऑफिसों में इसे गुजराती में तड़ियो कहते हैं। उसके बाद ये दूसरा हिस्सा जिसे हम कहते हैं गर्डल, जिसे ऑफिसों में धार कहा जाता है। अब यह है तीसरा हिस्सा जो सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा है, जिसे कहते हैं क्राउन और ऑफिसों में इसे गुजराती में मथाड़ू कहते हैं। और ये हिस्सा सबसे महत्वपूर्ण इसलिए भी है क्योंकि जब ज्वेलरी के अंदर हीरा फिटिंग किया जाता है तब सिर्फ और सिर्फ यानी क्राउन वाला हिस्सा ही आपको दिखाई देगा। शायद इसीलिए इस हिस्से को क्राउन कहते हैं। और ये तीनों हिस्सों की टोटल ऊंचाई को कहा जाता है पॉलिश हीरे की टोटल हाइट। और इसी तरह हीरे की गोलाई वाले भाग को गर्डल के एक छोर से दूसरे छोर तक की चौड़ाई को कहा जाता है डायमीटर। अब हम पॉलिश हीरो के उस हिस्सों के नाम जानेंगे जो हीरो के अंदर की इंक्लूजन्स की लोकेशन बताने के लिए यूज होती है। अब आप इस पॉलिश हीरे के ग्राफ को देखिए, इसके बीचों बीच जो ये बॉक्स बना है उसे ग्रेडर्स पॉलिश हीरे का पाइप एरिया कहते हैं, जो पॉलिश हीरे की प्योरिटी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा है। सामान्यतः प्लानिंग के दौरान प्लानिंग करने वाले साइनर्स हो सके उतना पॉलिश हीरे के इस हिस्से में इंक्लूजन्स को नहीं लेते, या तो इंक्लूजन्स को कुछ इस तरह से सेट करते हैं कि जिससे पॉलिश हीरे की प्योरिटी और उसकी साइज दोनों तरफ से फायदा हो। तो अब हम पॉलिश हीरो के उस हिस्सों के नाम जानेंगे। हीरे के इस नोकीले हिस्से को अंग्रेजी में क्यूलेट कहते हैं और ऑफिसों में गुजराती भाषा में इसे टिक कहते हैं। और ये पॉलिश हीरे का सबसे नाजुक हिस्सा होता है जो कई बार गिरने से टूट भी सकता है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं क्यूलेट के नीचे वाले हिस्से की तरफ।
जिसे क्यूलेट सेंटर कहा जाता है, जिसे ऑफिस के लैंग्वेज के अंदर टिक पेटा या टिक सेंटर भी बोला जाता है। उसके बाद बॉक्स के बीच और गर्डल के ऊपर वाला हिस्सा, उसे हम कहते हैं सेंटर, मतलब पॉलिश हीरे का मध्य भाग, जिसे ऑफिसों में सेंटर या पेटा सेंटर भी बोला जाता है। अब आगे इस भाग को बोला जाता है टेबल, जो पॉलिश हीरे का सबसे बड़ा फैसेट होता है। फैसेट यानी गुजराती में उसे बोला जाएगा पैल। अब टेबल के अंदरूनी भाग और गर्डल के नीचे वाला हिस्सा, मतलब धार के नीचे वाले हिस्से को, उसे बोला जाता है टेबल सेंटर। अब आप हीरे के इस हिस्से के नाम को तो जानते ही हैं, जिसे पेवेलियन कहा जाता है। गर्डल और पेवेलियन यानी हीरे के धार और उसके तलिए के इस कोण को पेवेलियन एंगल कहा जाता है। और गर्डल या इस एंगल के बीच अगर कोई इंक्लूजन हो तो वो इंक्लूजन गर्डल मतलब धार में है ऐसा बोला जाएगा। उसी तरह से हीरे के इस हिस्से को भी आप अच्छी तरह से जानते हैं, जिसे क्राउन कहते हैं और गुजराती में मथालू या तो फिर वीट भी बोला जाता है। और गर्डल से क्राउन के इस कोण को क्राउन एंगल बोला जाता है। और हीरे के इस हिस्से में कोई अगर इंक्लूजन हो तो उसकी स्थिति बताने के लिए सिर्फ क्राउन में मतलब मठाले में इंक्लूजन है इस तरह से बोला या लिखा जाता है। अब हम आगे बढ़ते हैं तीसरे हिस्से की तरफ, जिसमें मैं आपको पॉलिश हीरे के फैसेट्स की जानकारी दूंगा, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि पॉलिश हीरे के हर एक फैसेट्स का नाम क्या है और उसकी पॉलिश हीरे में संख्या कितनी होती है। जैसे कि आप इस पॉलिश हीरे के ग्राफ को देख रहे हैं, या शायद कभी आपने कोई पॉलिश हीरे को फील किया हो, मतलब अपने हाथों से देखा हो, तो उसके ऊपर जो ये अलग-अलग छोटे बड़े डिजाइन को फैसेट्स बोला जाता है और इन हर एक फैसेट्स का नाम भी अलग-अलग होता है और उसकी संख्या भी। तो हम सबसे पहले क्राउन के फैसेट्स और उनकी संख्या जानेंगे। जैसे कि आप इस चार्ट में देख रहे हो, पॉलिश हीरे का सबसे बड़ा फैसेट जिसकी संख्या सिर्फ एक ही होती है और उसे टेबल बोला जाता है, मतलब टेबल फैसेट बोला जाता है। उसके बाद जो ये आपको दूसरा फैसेट दिखाई दे रहा है उसे बेजल या तो उसके आकार के कारण काइट फैसेट भी बोला जाता है, जिसे ऑफिस में मठाड़ा पैल बोलते हैं, जिसकी संख्या पॉलिश हीरे के क्राउन में आठ होती है और ये टेबल के बाद दूसरा सबसे बड़ा फैसेट होता है। आगे जैसे आप देख रहे हैं, इस तीसरे फैसेट को स्टार फैसेट कहते हैं, जिसे ऑफिस में या तो फिर पॉलिशिंग डिपार्टमेंट में टेबल ना तरखुणिया बोला जाता है, क्योंकि ये फैसेट्स टेबल से टच होते हैं इसलिए। और इसकी संख्या भी पॉलिश हीरे के क्राउन में आठ होती है। उसके बाद जो ये आप चौथा फैसेट देख रहे हैं इसे अपर गर्डल फैसेट बोला जाता है, जिसे ऑफिस में या फिर मैन्युफैक्चरिंग डिपार्टमेंट में धारना तरखुणिया बोला जाता है, क्योंकि ये गर्डल से टच होते हैं इसलिए, और इनकी संख्या पॉलिश हीरे में क्राउन के अंदर 16 होती है। इन सभी क्राउन के फैसेट्स का अगर टोटल लगाया जाए तो सिर्फ क्राउन में ही 33 मतलब 33 फैसेट्स होते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं पेवेलियन के फैसेट्स की तरफ, जो कुछ इस तरह हैं। पेवेलियन के सबसे बड़े फैसेट को लोअर गर्डल फैसेट बोला जाता है और मैन्युफैक्चरिंग डिपार्टमेंट में इन फैसेट्स को बॉटम बोला जाता है। और ये पेवेलियन के फैसेट्स गर्डल से टच होने के कारण लोअर गर्डल फैसेट्स बोला जाता है और इनकी संख्या भी पॉलिश हीरे के अंदर 16 होती है, मतलब 16। पेवेलियन के इस दूसरे फैसेट को पेवेलियन मेन फैसेट बोला जाता है, जिसे मैन्युफैक्चरिंग में तड़ियाना पेल बोलते हैं और जिसकी संख्या पॉलिश हीरे के अंदर 8 होती है। अब आप पेवेलियन के इस तीसरे फैसेट को देख रहे हैं। ये जरूरी नहीं है कि ये आपको हर पॉलिश हीरे में दिखे। ये फैसेट्स सिर्फ बड़ी साइज के पॉलिश हीरे में ही बनाए जाते हैं। जैसे कि मैंने थोड़ी देर पहले आपको कहा था कि क्यूलेट पॉलिश हीरे का सबसे नाजुक हिस्सा होता है जो गिरने से टूट भी सकता है, इसीलिए कुछ बड़े साइज के कीमती हीरो में ये फैसेट्स बनाए जाते हैं। बड़े हीरे में क्यूलेट टूटने का नुकसान भी बहुत बड़ा हो सकता है। क्यूलेट पे ये फैसेट बनाए जाने के कारण इसे क्यूलेट फैसेट भी बोला जाता है, जिसे मैन्युफैक्चरिंग डिपार्टमेंट में टिक पेल बोलते हैं और इसकी संख्या भी हीरे के अंदर एक ही हो सकती है। और क्यूलेट फैसेट को अगर मिला के गिना जाए तो पेवेलियन में टोटल 25 मतलब 25 फैसेट्स होते हैं और पॉलिश हीरे में पेवेलियन और क्राउन के सभी फैसेट्स को गिना जाए तो क्यूलेट के साथ टोटल फैसेट्स की संख्या 58 मतलब 58 होती है। लेकिन जैसे कि मैंने आपको कहा था, नॉर्मली हर पॉलिश हीरे में क्यूलेट फैसेट नहीं बनाए जाते, इस कारण से पॉलिश हीरे में 57 फैसेट्स ही होते हैं। आई होप आप लोग पॉलिश हीरे के हर एक हिस्सों को समझ चुके होंगे जो पॉलिश ग्रेडिंग करते वक्त आपको पता होने चाहिए। इंटरनेशनल पॉलिश ग्रेड के अनुसार कुल मिलाकर 11 पॉलिश ग्रेड्स वैलिड यानी मान्य है। अब हम इंटरनेशनल पॉलिश ग्रेड और उनके मतलब जानेंगे जो इस अनुसार है। सबसे पहला और सबसे अव्वल नंबर का ग्रेड है एफ एल, जिसका मतलब होता है फ्लॉलेस, मतलब कि किसी भी तरह की कोई भी आंतरिक या बाह्य खामी इस हीरे में 10x मैग्निफिकेशन मतलब 10x आईग्लास या 10x के लूप से देखी नहीं जा सकती, या तो 10x आईग्लास या लूप में इनविजिबल होती है। हो सकता है शायद बहुत ज्यादा जूमिंग करके देखने वाले डिवाइस में इस तरह के हीरे को देखा जाए तो कोई खामी दिख भी सकती है, लेकिन इंटरनेशनल तय किए गए मानांकों के अनुसार ग्रेडिंग सिर्फ तभी मान्य है जब वो 10x मैग्निफिकेशन के द्वारा की गई हो। तो अब हम आगे बढ़ते हैं दूसरे ग्रेड की तरफ, जो है आई एफ, जिसका मतलब होता है इंटरनली फ्लॉलेस। आप मेरे लिखे हुए सेंटेंस और जो मैं बोल रहा हूँ उन शब्दों पे गौर कीजिएगा, जिससे आप मेरी बातों को क्लियरली समझ सके। आई एफ का मतलब है कि इस तरह के ग्रेड वाले डायमंड्स में किसी भी तरह की इंटरनली इंक्लूजन्स 10x मैग्निफिकेशन से दिखाई नहीं देती। उस तरह की क्लियरिटी ग्रेड वाले डायमंड्स को आई एफ ग्रेडिंग दी जाती है। अब हमारे तीसरे और चौथे ग्रेड हैं V V S one और वी वी एस टू, जिसका मतलब होता है very very slightly included number one और नंबर टू। इस तरह के ग्रेड वाले हीरो में ऐसी इंक्लूजन्स होती है जो किसी स्किल्ड मतलब अनुभवी ग्रेडर्स को भी टेन एक्स आईग्लास से देखना और कंफर्म करना बहुत ही मुश्किल हो। इस तरह के इंक्लूजन्स को वी वी एस वन या वी वी एस टू ग्रेड दिए जाते हैं। ये जो एक और दो नंबर में बता रहा हूँ उसका मतलब इंक्लूजन्स की संख्या से है। अब आगे हमारे पांचवें और छठे ग्रेड्स का नाम है वी एस वन और वी एस टू, मतलब very slightly included number one number two. इस तरह की प्योरिटी में कुछ ऐसे इंक्लूजन्स होते हैं जो एफर्ट्स के साथ देखने की कोशिश करोगे तो वो आप हीरे में कहाँ हैं वो देख और ढूंढ सकते हो। ऐसे एक इंक्लूजन्स को वी एस वन, अगर उसकी संख्या दो हो तो उसे वी एस टू ग्रेड दिए जाएंगे। और अब आगे हमारी सातवीं और आठवीं ग्रेड्स हैं एस आई वन और एस आई टू, मतलब स्लाइटली इंक्लूडेड नंबर वन और स्लाइटली इंक्लूडेड नंबर टू। इस प्योरिटी में जो इंक्लूजन्स होते हैं उसे आप टेन एक्स मैग्निफिकेशन मतलब आई ग्लास या फिर आई लूप से तुरंत नोटिस कर सकते हैं। इसे देखने के लिए कोई ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती। वैसे दिखने वाले इंक्लूजन्स को एस आई वन और एस आई टू नंबर दिए जाते हैं जो उसकी संख्या पे आधार रखते हैं। अब आगे है हमारे आखिरी तीन ग्रेड्स जो है आई वन, आई टू और आई थ्री, जिनका मतलब है included number one, included number two और इंक्लूडेड नंबर थ्री। इन ग्रेड्स में आने वाले इंक्लूजन्स जिस हीरे में हो उसे आप टेन एक्स मैग्निफिकेशन से आसानी से देख सकते हैं। और ये इंक्लूजन्स पॉलिश हीरे की ट्रांसपेरेंसी और उसकी चमक दोनों के ऊपर असर डालते हैं। इसी की वजह से उनकी प्राइस और उनकी ग्रेडिंग दोनों ही डाउन जाती है। तो अब दोस्तों मुझे ऐसा लगता है कि मैंने आप लोगों को इंटरनेशनल प्योरिटीज के बारे में जितनी भी थियरिकल जानकारी थी वो मैं आपको दे चुका हूँ और मुझे लगता है कि ये जानकारी आप लोगों को बहुत ही पसंद आई होगी। अब दोस्तों हम आगे बढ़ते हैं इस वीडियो के सबसे महत्वपूर्ण हिस्से की तरफ, जो है seven factors of clarity grading. दोस्तों अभी अभी जो मैंने ग्यारह क्लियरिटी ग्रेड्स आपके साथ जो डिस्कस किए उसे किस हीरे में कौन सा ग्रेड देना चाहिए उसके महत्वपूर्ण स्टेप्स हैं। इसे हर ग्रेडर्स फॉलो करता है क्योंकि किसी भी हीरे की ग्रेड फाइनल करने से पहले अगर हम इनमें से किसी एक फैक्टर को भी भूल जाते हैं या तो फिर छोड़ देते हैं तो ग्रेडिंग पूर्ण नहीं कही जा सकती। तो चलिए इन फैक्टर्स को डिटेल में समझते हैं। तो पहला फैक्टर है साइज ऑफ इंक्लूजन, जिसे गुजराती में कहते हैं कसरनो आकार, मतलब कसर का आकार। मैंने ये फैक्टर्स आपको आसानी से समझ में आए इसलिए कुछ स्केचेस तैयार की हैं, जिसे देखते ही आप लोगों को मैं क्या समझाना चाहता हूँ वो आप तुरंत ही समझ पाएंगे। अब आप इन दोनों डायमंड्स के स्केच के टेबल व्यू को देख रहे हैं और आप समझ सकते हैं कि दोनों हीरो की साइज एक जैसे होने के बावजूद इनके अंदर जो इंक्लूजन्स है उनका आकार अलग-अलग है, जिसकी वजह से दोनों के प्योरिटी ग्रेड्स में बहुत ही ज्यादा फर्क होगा। जिस हीरे के अंदर का इंक्लूजन का साइज बड़ा होगा उसका प्योरिटी ग्रेड डाउन होगा और जिस हीरे के अंदर का इंक्लूजन का साइज छोटा होगा उसका प्योरिटी का ग्रेड बड़े इंक्लूजन वाले हीरे से बेटर रहेगा। ये सिर्फ आपके समझने के लिए है। और मैं आपको ये एक बात और भी बताना चाहता हूँ कि प्योरिटी ग्रेड्स हमेशा हीरे के टेबल व्यू को देखकर ही रखे जाते हैं या तो फिर दिए जाते हैं। टेबल व्यू से कौन सा इंक्लूजन कितना बड़ा, कितनी संख्या में, कौन से रंग में, किस तरह का होगा, उस हिसाब से उसकी ग्रेडिंग की जाती है। तो किसी भी हीरे की ग्रेडिंग उसके टेबल व्यू से ही फिक्स होती है। तो अब हम आगे बढ़ते हैं हमारे दूसरे फैक्टर की तरफ, जो है कॉन्ट्रास्ट ऑफ इंक्लूजन, जिसे हम कह सकते हैं इंक्लूजन्स का रंग, मतलब कसर का रंग। हीरे के अंदर किस रंग की खामी है उसके आधार पर ये ग्रेड का फैक्टर का नाम रखा गया है। जैसे कि आप स्केच में देख रहे हो, दोनों हीरो की साइज और उनके अंदर जो इंक्लूजन है उनकी साइज दोनों सेम है, लेकिन उनके इंक्लूजन्स यानी उसके खामियों के रंग में बहुत फर्क है। जो ब्लैक है उसे हम ब्लैक स्पॉट समझ लेते हैं और जो व्हाइट है उसे हम बबल समझ लेते हैं। तो आप अब खुद ही अज्यूम कीजिए कि कौन से हीरे की प्योरिटी आपको ज्यादा बेटर लगेगी। 100% आपको बबल के इंक्लूजन वाला हीरा ही आपको ज्यादा बेटर लगेगा ब्लैक स्पॉट इंक्लूजन वाले पॉलिश हीरे के मुकाबले। अब हम चलते हैं अपने तीसरे फैक्टर की तरफ, जो है लोकेशन ऑफ इंक्लूजन, जिसे हम कह सकते हैं हीरे के अंदर, मतलब पॉलिश हीरे के अंदर इंक्लूजन्स का कसर का स्थान, मतलब खामी का स्थान। पॉलिश हीरे में इंक्लूजन किस स्थान पे है उसके कारण भी उसका क्लियरिटी ग्रेड पे बहुत ही अच्छा खासा असर पड़ता है। जैसे कि आप स्केच में देख सकते हो कि सिर्फ एक ही इंक्लूजन कुछ ऐसी जगह पे फिक्स हो चुका है जिसके वजह से वो टेबल व्यू से सीधा ही आप देख सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था कि हीरे के सेंटर में कोई इंक्लूजन हो, जैसे कि टेबल, टेबल सेंटर, सेंटर या फिर क्यूलेट सेंटर, तो हीरे का लुक खराब दिखता है और प्योरिटी डाउन भी हो जाती है। लेकिन वही सेम इंक्लूजन, सेम साइज और सेम कलर का पॉलिश हीरे के गर्डल, क्राउन या तो फिर पेवेलियन एरिया में हो तो प्योरिटी ग्रेड बेटर रखी जाती है या तो फिर लिखी जाती है। अब हम आगे बढ़ते हैं अपने अगले फैक्टर की तरफ, जो है ओरिएंटेशन ऑफ इंक्लूजन, मतलब हीरे में इंक्लूजन की स्थिति। ध्यान दीजिएगा, हमारे तीसरे और चौथे दोनों फैक्टर्स में बहुत ही डिफरेंस है, दोनों अलग-अलग हैं। तीसरे फैक्टर में इंक्लूजन की जगह और चौथे फैक्टर में इंक्लूजन्स की स्थिति के बारे में, जैसे कि इंक्लूजन्स हीरे में जैसे भी पोजीशन में है उस बारे में हमारा ये चौथा फैक्टर है। कई बार अगर आपने देखा होगा या तो फिर आगे चल के देखोगे, कई सारे इंक्लूजन्स आपको एक तरफ से फैले हुए मतलब बड़े दिखेंगे और वही सेम इंक्लूजन्स आप अगर दूसरे दूसरी तरफ से देखें तो वही इंक्लूजन आपको बहुत ही पतला दिखाई देगा, मानो सिर के बाल की तरह। और कभी-कभी उस इंक्लूजन्स को एक पर्टिकुलर एंगल से देखा जाए तो वो दिखना भी बंद हो सकता है, जैसे कि आप इस स्केच में देख सकते हो। अगर ऐसी इंक्लूजन्स हीरे में प्लानिंग के दौरान किसी वजह से छोड़ी गई हो तो हीरे में उस इंक्लूजन की स्थिति के आधार पर प्योरिटी ग्रेड दिया जाता है कि वो टेबल व्यू से किस तरह से दिख रही है। अब हम आगे बढ़ते हैं अपने पांचवें फैक्टर की तरफ, जो है रिफ्लेक्शन ऑफ इंक्लूजन, मतलब कसरनु प्रतिबिंब। पॉलिश हीरे में कई बार इंक्लूजन कुछ ऐसी जगह पे सेट हो जाते हैं जिससे हीरे की सारी फायरिंग खराब हो जाती है, जैसे कि आप इस स्केच में देख सकते हो। अगर कोई इंक्लूजन हीरे की क्यूलेट के नजदीक या क्यूलेट पे गलती से सेट हो जाए, उसका रिफ्लेक्शन क्राउन के हर एक फैसेट में दिखता है। अगर हीरा क्लीन हो लेकिन छोटी सी pin point black spot culet में या फिर क्यूलेट के नजदीक सेट हो जाए तो पूरा हीरा क्राउन से ब्लैक दिखेगा। इसलिए प्लानिंग के दौरान कोई भी शाइनर सबसे पहले इस बात का ख्याल रखता है। हमारा छठा फैक्टर है साइज ऑफ इंक्लूजन, जिसका अनुवाद है तैयार हीरे का आकार। आप इन स्केच को देख के समझ सकते हो कि डायमंड के अंदर एक समान रंग और एक समान आकार की इंक्लूजन हो, लेकिन वो दोनों हीरे आकार में अलग-अलग हो तो क्या होगा? क्या दोनों की क्लियरिटी ग्रेड सेम होगी? जी नहीं दोस्तों, ग्रेड्स अलग-अलग ही होगी। छोटे हीरे में इंक्लूजन्स बड़े हीरे के मुकाबले बड़ी दिखेंगी, इसकी वजह से छोटे हीरे की क्लियरिटी ग्रेडिंग बड़े हीरे के ग्रेडिंग से डाउन होगी। अब हमारा आखिरी और सातवां फैक्टर है नंबर ऑफ इंक्लूजन, मतलब इंक्लूजन्स की संख्या। ये तो एकदम साफ बात है कि जितनी इंक्लूजन्स हीरे में ज़्यादा होगी उतना ही उसकी प्योरिटी डाउन होगी, और जितने इंक्लूजन्स हीरे के अंदर कम होंगे उतनी ही उसकी प्योरिटी बेटर यानी अच्छी होगी। तो दोस्तों, ये था सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा इस वीडियो का। आप सभी जिन्होंने मेरे वीडियो को आखिरी तक देखा उन लोगों का मैं धन्यवाद करता हूं। और आपको अगर मेरे वीडियो पसंद आ रहे हैं और आपको मुझसे कुछ सीखने मिल रहा है और आप मुझसे कुछ सीख रहे हैं तो आप मुझे अपने लाइक्स और शेयर से ये बात प्रूफ कर सकते हैं। और प्लीज़ सब्सक्राइब करना न भूले मेरी चैनल Diamond Art Guide को, और साथ ही बेल आइकन भी जरूर दबाइएगा जिससे मेरे वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंच सके और उनका नोटिफिकेशन भी आपको मिलता रहे। और एक बार फिर आप लोगों का दिल से धन्यवाद।